हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ ताज़े नारियल से Kulfi, जो इस गर्मी में आपको ठंडक का एहसास देगी। इसके लिए गैस पर दूध रखेंगे। मैंने यहाँ वन एंड हाफ लीटर दूध लिया है और इसे हाई फ्लेम पर पकाएंगे। दूध को लगातार चलाते हुए हमें पकाना है, जिससे ये गाढ़ी रबड़ीदार हो जाएगी। वैसे तो ये आइसक्रीम कम दूध में भी बना सकते हैं। अगर दूध कम ले रहे हैं तो चार से पाँच चम्मच मिल्क पाउडर डाल दें, उससे भी आइसक्रीम में क्रीमी टेक्सचर आ जाता है। दूध के किनारे के पार्ट को हटाते हुए इसे लगातार चलाते रहें। गैस का फ्लेम थोड़ी देर कम कर देंगे और कटोरी में आधा कटोरी दूध लेंगे। इसमें दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डालें। कॉर्नफ्लोर को दूध में अच्छी तरह मिला लेना है। इसमें एक भी लम्स ना होना चाहिए। दूध जैसे जैसे पकेगी वो गाढ़ी होती जाएगी। देखिए दूध की क्वांटिटी कम हो गई है। अब इसमें तैयार कॉर्नफ्लोर के घोल को डाल दें। यहाँ हमें गैस का फ्लेम लो कर देना है। लो फ्लेम पर इस घोल को चलाएंगे। इसमें कॉर्नफ्लोर डाला हुआ है, इसलिए ये दूध धीरे धीरे जमती जाएगी। इससे दूध में एक क्रीमी टेक्सचर आ जाएगा। कॉर्नफ्लोर और दूध को चार से पाँच मिनट तक पका लें। उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। थोड़ी देर इसे चला दें ताकि नीचे से ये जले ना। कॉर्नफ्लोर डालने से दूध एकदम रबड़ीदार बन गई है। इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब एक नारियल लेंगे। नारियल में तीन छेद होते हैं, जिसमें से एक छेद सॉफ्ट होता है। इसमें कोई नुकीली चीज़ डालकर छेद कर ले। इस छेद से नारियल के पानी को निकाल देंगे। इसे फेंकेंगे नहीं, इसका यूज़ हम आइसक्रीम बनाने में करेंगे। नारियल को गैस के ऊपर गर्म कर लेंगे। ऐसा इसलिए करना है, इससे नारियल का हार्ड लेयर आसानी से निकल जाएगा। देखिए गर्म होने से लेयर फट गया है। अब इसे धीरे धीरे चारों तरफ से पटक देंगे, जिससे हार्ड लेयर आसानी से निकल जाएगा। इस तरह नारियल अच्छी तरह साफ हो गया है। इसके ऊपर वाले पार्ट को हमें हटा लेना है। चाकू की सहायता से ब्राउन वाले पार्ट को अलग कर देंगे। सारे नारियल से इसी तरह छिलका हटा लेना है। एक ग्राइंडिंग जार लेंगे, इसमें नारियल को डालकर पीस लेंगे। मैं यहाँ आधा नारियल डाल रही हूँ। इसमें नारियल पानी को छान कर डाल देना है। आधा कटोरी चीनी डालें।
आधा कप दूध डालकर एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेना है। दूध डालने से ये अच्छी तरह पिस जाता है। पिसे हुए नारियल में दूध को डाल देंगे। देखिए दूध ठंडी होने के बाद कितनी अच्छी तरह जम गई है। एक बार फिर से हमें इन्हें पीस लेना है, जिससे दूध और नारियल अच्छी तरह मिल जाएगा और आइसक्रीम क्रीमी टेक्सचर का बनेगा। दूध एकदम क्रीमी बनकर तैयार हुआ है। अब इसे मोल्ड में डाल देंगे। आप चाहे तो इसे बाउल में भी जमा सकते हैं। मैं यहाँ चार Kulfi मोल्ड में और दो ग्लास में डाल रही हूँ। इसे डालकर ऊपर से ढक्कन लगा दे, जिससे बर्फ़ उसके ऊपर ना जमेगी। ग्लास के ऊपर एल्युमिनियम फॉयल लगाकर अच्छी तरह सील कर देंगे। सिर्फ ताज़ा नारियल और दूध से बहुत ही स्वादिष्ट आइसक्रीम बनकर तैयार होती है। इसे हमें पूरी रात या सात से आठ घंटा के लिए फ्रीज़र में रख देना है। आइसक्रीम को फ्रीज में रखे आठ घंटे हो चुके हैं। इसे निकाल कर अब डिमोल्ड करते हैं। ऊपर से एल्युमिनियम फॉयल को हटा देंगे। एक पानी से भरे बर्तन में इसे रख दें। कुछ सेकंड बाद निकाल कर हाथों में रब करें। इससे आइसक्रीम किनारे से छोड़ देगी। अब एक चाकू की सहायता से इसके किनारे को हटा लेंगे। प्लेट के ऊपर पलट दें। देखिए कितनी अच्छी तरह आइसक्रीम निकल कर बाहर आ गई। अब मैं इसे काट कर दिखाती हूँ। बहुत ही सॉफ्ट और क्रीमी टेक्सचर की आइसक्रीम बनकर तैयार हुई है। इसे आप किसी भी शेप में काट कर सर्व करें। काटने वक्त अगर आइसक्रीम को आइस ट्रे के ऊपर रखेंगे तो वो गलेगी नहीं। इस तरह बिना गले आइसक्रीम कट कर तैयार हो जाती है। इसके ऊपर पिस्ता या ड्राई फ्रूट्स डालकर डेकोरेट कर दे, जिससे ये आइसक्रीम देखने में भी अच्छी लगेगी। इस तरह ताज़े नारियल और दूध से आइसक्रीम बनकर तैयार हो गई है। अब Kulfi वाले मोल्ड से भी उसी प्रोसेस से डीमोल्ड कर लेते हैं। मैंने ग्लास में Kulfi मोल्ड इसलिए रखी है ताकि वो फ्रीज़र में गिरे ना। अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। सारे Kulfi को निकाल कर बर्फ़ के ऊपर रख देंगे, जिससे Kulfi फ्रीज के बाहर भी थोड़ी देर जमी रहती है। ये आइसक्रीम देखने में ही कितनी अच्छी लग रही है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।